नमस्कार दोस्तों, मैं रुद्र और फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का Stock Analyser चैनल में। दोस्तों, हम आज के इस वीडियो में एक PSU company Garden Reach Shipbuilders and Engineers के फाइनल Dividend के ऊपर डिस्कस करेंगे। दोस्तों, कंपनी फोर्थ क्वार्टर के रिजल्ट के घोषणा के समय एक साढ़े ग्यारह परसेंट का यानी कि ग्यारह पॉइंट पचास परसेंट का एक Dividend अनाउंस किया था अपने शेयरहोल्डर्स के लिए, और कंपनी अपने शेयरहोल्डर्स को पर शेयर एक रुपये पंद्रह पैसे दे रहा है एज फाइनल Dividend, और कंपनी ने एक्स डेट भी अनाउंस कर दिया है। तो चलिए इसके ऊपर डिटेल में डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, और अगर आपको ये सब वीडियोस फ्यूचर में भी इसी चैनल पे चाहिए तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। तो चलिए आप बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस के ऊपर और रिटर्न के ऊपर। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं पिछले एक दिन में यानी कि पिछले ट्रेडिंग डे में ये एक परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है, एक महीने में साढ़े ग्यारह परसेंट के भी ज़्यादा का नेगेटिव रिटर्न है, तीन महीने में लगभग एक परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है, एक साल में साढ़े तेरह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। आप देख सकते हैं हर जगह पे ये नेगेटिव रिटर्न दिया है, यानी कि आप कह सकते हैं स्टॉक का मोमेंटम अभी बहुत ही ज़्यादा बियरिश है। तो चलिए आप बात करते हैं इसके Dividend के ऊपर और एक्स डेट के ऊपर। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये फाइनल Dividend साढ़े ग्यारह परसेंट का है और आपको पर शेयर एक रुपये पंद्रह पैसे मिलेगा। दोस्तों कंपनी ने इस Dividend के लिए लास्ट बाई डेट रखा है इकतीस तारीख का, यानी कि आपको यह शेयर इकतीस तारीख से पहले या फिर इकतीस तारीख तक खरीदना होगा। कंपनी ने एक डेट रखा है दो तारीख का, और रिकॉर्ड डेट के बारे में अपने ऑफिशियल लेटर में कुछ भी मेंशन नहीं किया था। मतलब साफ है कंपनी आपके ऊपर छोड़ रही है, आप जितना दिन चाहे उतना दिन होल्ड कर सकते हैं। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा एक डेट से यानी कि दो तारीख से कम से कम पाँच छः दिन होल्ड करके जाइए, आपको Dividend का पूरा पैसा मिल जाएगा और हो सकता है आपको थोड़ा बहुत कैपिटल गेन भी हो जाए। तो I hope आपको ये टॉपिक पूरा समझ में आ गया है। तो यहीं पे ख़त्म करते हैं हमारा आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.